I once again welcome you all to Awakening Classes. Freedom struggle हमने स्टार्ट करा था, रिवॉल्ट ऑफ 1857 हमने कंप्लीट किया, सोशो कल्चर रिफॉर्म मूवमेंट्स हमने पढ़ी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की फॉर्मेशन को देखा और मॉडरेट्स के एरा तक हमने कंक्लूड करा था। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। आज हम देखने जा रहे हैं कि एक्सट्रीमिस्ट का एरा कैसे आया, कैसे बंगाल की पार्टीशन होती है, कैसे एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के बीच में रिफ्ट टक्कर होती है जिसकी वजह से Surat split होता है, और भी कैसे बंगाल की पार्टीशन को कैंसिल कर दिया जाता है। ये सारी चीज़ें आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्सट्रीमिस्ट एरा क्या था? देखो, मॉडरेट्स की पॉलिसी थी प्रेयर एंड पिटीशन वाली, कि हम भाई ब्रिटिशर्स को प्रेयर पिटीशंस डालेंगे कि आप ये ये चीज़ें ठीक नहीं है, आप इनको ठीक करें। लेकिन ब्रिटिशर प्रेयर पिटीशन से मानने वाले नहीं थे। तो फिर एक चेंजिंग आई लोगों की सोच में, और साथ में यंग जो हैं लोग वो जुड़ने शुरू हो गए freedom struggle में। और उनकी सोच ऐसे थी कि ये जो प्रेयर पिटीशन वाला मेथड है इससे कुछ होने वाला नहीं है, अब हमें कुछ नए मेथड्स लाने पड़ेंगे। ठीक है, तो उससे एक्सट्रीमिस्ट लीडर का जन्म हुआ। और उनकी एग्जांपल्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे राजनारायण बोस, अश्विनी कुमार दत्त, अरबिंदो घोष, अरबिंदो घोष इंपॉर्टेंट माने जाते हैं एक्सट्रीमिस्ट में, और बाल लाल पाल, ये तो भाई फेमस नाम है एक्सट्रीमिस्ट लीडर में। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र। ठीक है, अब देखते हैं कि रीजन सबसे पहले समझते हैं कि मिलिटेंट नेशनलिज्म या एक्सट्रीमिस्ट एरा स्टार्ट ही क्यों हुआ। देखो, मैंने कल आपको पढ़ाया था कि 1892 में इंडियन काउंसिल एक्ट आता है, बट उससे कोई भी सेटिस्फेक्शन नहीं आती है। देखो, उसमें ये बोला गया था कि अब जो बजट है वो डिस्कस होगा, तो डिस्कस करके क्या करना है भाई, जब आप उसको वोट ही नहीं कर सकते, आप उसमें चेंजिंग ही नहीं ला सकते। इंडियंस को थोड़ा सा उसमें मिली रिप्रेजेंटेशन ना के बराबर। तो मतलब इंडियन काउंसिल एक्ट नाइनटीन एटीन नाइनटी टू जो ब्रिट जो मॉडरेट सोचे थे इससे कुछ हमें फायदा होगा, बट कुछ फायदा नहीं हुआ। 1897 में क्या होता है, ध्यान से सुनना। नाटू ब्रदर, जिनको चापेकर ब्रदर्स भी कहते हैं, उनको डिपोर्ट कर दिया जाता है, डिपार्ट नहीं, डिपोर्ट कर दिया जाता है विदाउट ट्रायल, मतलब बिना किसी ट्रायल के, कोई मुकदमा चलाए बिना ही उनको जेल में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो ऐसा सिस्टम आ गया। इवन जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनको भी सेडिशन के लिए जेल कर दिया जाता है। सेडिशन मतलब वो अपने न्यूज़पेपर में कुछ ऐसा लिख देते थे जिसकी वजह से लोग प्रोटेस्ट कर देते थे अगेंस्ट गवर्नमेंट, तो सेडिशन के चार्ज में इनको भी अरेस्ट कर लिया जाता था। ठीक है, 1904 में देखो दो एक्ट आते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एक्सट्रीमिस्ट को जन्म देने में। एक official secret act. Official secret act में क्या था कि ये बेसिकली प्रेस की फ्रीडम को खत्म करने के लिए था, प्रेस की फ्रीडम को डिस्ट्रॉय करने के लिए था कि अगर कोई भी प्रेस वाला कुछ भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट थोड़ा भी लिख देता है, थोड़ी भी इंफॉर्मेशन को लीक कर देता है, तो उसका न्यूज़पेपर बंद, उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट था, मतलब प्रेस की फ्रीडम को कर्ब करने के लिए ब्रिटिशर ने लाया। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट कर्जन के टाइम में आ रहा है, ये 1904 कर्जन का टाइम था। इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट आ जाता है। इंडियन यूनिवर्सिटी में देखो, यूनिवर्सिटी जो थी ना, वहाँ के स्टूडेंट्स जो थे ना, वही फ्रीडम में बहुत आगे आ रहे थे, freedom struggle में आगे आ रहे थे। एक एक्ट लाया गया यूनिवर्सिटीज में, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट, तो कोई भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट अगर ऐसा काम करेंगे तो उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा, यूनिवर्सिटी से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो देखो अब कैसे एक्ट आ रहे हैं, लोगों को अपना व्यू भी नहीं रखने दिया जा रहा है। अब ये चीज़ें लोग बर्दाश्त करने वाले नहीं थे। और इससे भी बड़ी बात, partition of Bengal. भाई बंगाल को डिवाइड कर देंगे, ब्रिटिशर ने ये बोला बंगाल को तोड़ देंगे। क्यों तोड़ देंगे? क्योंकि बंगाल ही नर्व सेंटर था नेशनलिज्म का। आपने देखा ब्रह्मो समाज, रामाकृष्ण मिशन, जितने भी इंपॉर्टेंट सोशो कल्चर रिफॉर्म आए बंगाल में आए। बंगाल के लोग इंटेलेक्चुअल थे, वो उनको पता था ब्रिटिशर्स गलत कर रहे हैं। तो मेनली जो नर्व सेंटर था ना नेशनलिज्म का, वो कहाँ से अराइज हो रहा था? बंगाल का। और ब्रिटिशर ने सोचा बंगाल को ही डिवाइड कर देते हैं, बंगालीज को ही डिवाइड कर देते हैं, हिंदू मुस्लिम में तोड़ देते हैं इनको, तो फिर बंगाल ही नहीं बचेगा तो नेशनलिज्म की स्पिरिट भी नहीं होगी, ठीक है। अब देखो, जो बंगाल को डिवाइड करने का जो डिसीजन लिया जाता है कि पार्टीशन की जाएगी बंगाल की, वो पब्लिकली बोला जाता है कि भाई अब हम बंगाल को पार्टीशन कर देंगे, 1903 में ये बोला जाता है, ठीक है। और पार्टीशन को अनाउंस कब किया जाता है? जुलाई 1905 में, ठीक है। ये अनाउंस किया जाता है कि पार्टीशन होने वाली है जुलाई में 1905 में। अब पार्टीशन किस तरह से की जानी थी, देखो ध्यान से समझो। पार्टीशन इस तरह की जानी थी, दो पोर्शन बनेंगे, एक बनेगा ईस्ट बंगाल, ईस्ट बंगाल वाला एरिया, उसमें असम भी होगा, इसकी कैपिटल बनाई जाएगी ढाका, ठीक है। ये पूरा बंगाल पहले इकट्ठे था ना, जो बांग्लादेश आज है, ये तो बांग्लादेश बेसिकली क्या था, बांग्लादेश इंडिया का ही पार्ट था, बाद में ये पाकिस्तान में गया और पाकिस्तान से हमें बांग्लादेश को आज़ादी दिलवाई 1971 में, जो बांग्लादेश वार, इंडो पाक वार 1971, जो आज तक पाकिस्तानियों के लिए एक कलंक है कि उन्होंने सरेंडर करना पड़ा था, one of the largest surrender Pakistan army द्वारा हुआ था। तो देखो ये ईस्ट बंगाल और असम, इसकी कैपिटल ढाका, ये बंगाल को एक पोर्शन में तोड़ दिया गया। दूसरा पोर्शन बनाएंगे जो वेस्ट बंगाल, जो आज इंडिया में है, बिहार, उड़ीसा, और इसकी कैपिटल किसको बोलेंगे, जो आज कैपिटल है कलकत्ता, उस टाइम कलकत्ता बोलते थे, आज कोलकाता बोलते हैं, ठीक है। तो ये बंगाल को तोड़ने का ऐसा उन्होंने प्रक्रिया स्टार्ट करी। और जब उन्होंने अनाउंस किया जुलाई 1905 में कि पार्टीशन अब होने वाली है बंगाल की, तो 7 अगस्त 1905 में एक boycott resolution Indian National Congress pass करती है कि हम क्या करेंगे, ये सारे लोग प्लेज मिल लेते हैं कि हम जितना भी फॉरेन गुड आ रहा है को क्या करेंगे, बायकॉट करेंगे, गवर्नमेंट को बायकॉट करेंगे। और प्रोक्लेमेशन हम स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट करेंगे, मतलब जो भी यूज करेंगे इंडिया में बनाया हुआ करेंगे। जैसे आज मेड इन इंडिया कैंपेन था ना, उस टाइम उन्होंने स्टार्ट किया स्वदेशी, मतलब स्वदेशी यूज करेंगे, खादी यूज करेंगे, बाहर का कपड़ा यूज नहीं करेंगे, बाहर की जितनी भी फॉरेन गुड्स आ रहे हैं यहाँ पर उनको बाइकआउट करेंगे, ठीक है। और ये फाइनल डेट 16 अक्टूबर 1905, वो ब्लैक डे जब बंगाल को पार्टीशन कर दिया जाता है। पार्टीशन कब अकर होती है बंगाल की, ये इंपॉर्टेंट डेट आपको याद रखनी है, 16 अक्टूबर 1905, इस डेट में बंगाल को पार्टीशन कर दिया जाता है। अब जब बंगाल को पार्टीशन कर दिया जाता है ना, लोग इसमें बहुत प्रोटेस्ट करते हैं। पहले तो लोग फास्ट रखते हैं उस दिन, ठीक है, गंगा में डुबकी लगाते हैं, ठीक है, हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को राखी बांधते हैं, ये बताते हैं कि हिंदू मुस्लिम यूनाइट है, क्योंकि बंगाल को बेसिकली तोड़ के पता क्या किया जा रहा था, हिंदूज को अलग किया जा रहा था, मुस्लिम्स को अलग किया जा रहा था, ठीक है। तो इन्होंने ऐसे बताया, लोगों ने फास्ट रखे, लोगों ने गंगा में डुबकियां लगाई, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को प्रमोट दिखाने के लिए एक दूसरे को राखी बांधेगी। फिर वंदे मातरम को गाया गया, वंदे मातरम यहीं से फेमस हुआ था, इसमें बहुत ज़्यादा वंदे मातरम को गाया गया। फिर अमार सोनार भंगला इसको गाया गया, जो बाद में बांग्लादेश का नेशनल सॉन्ग भी, सॉरी नेशनल एंथम भी बना है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर लोगों ने बहुत तरह से ये बता प्रोटेस्ट कर ये प्रोटेस्ट करने के तरीके थे, फास्ट रखना, गंगा में डुबकी लगाना, वंदे मातरम को गाना, राखी बांधना, ये एक प्रोटेस्ट करने का वे था और ये बताता था हिंदू मुस्लिम यूनिटी के बारे में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर समझने वाली चीज़ ये है कि बंगाल की पार्टीशन क्या कहकर इन्होंने की। देखो ब्रिटिशर कितने तेज थे, इन्होंने कहा कि जो इनका मोटिव है ना बंगाल को पार्टीशन करने का, वो ये है कि बंगाल की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, 78 मिलियन पॉपुलेशन थी उस टाइम पे, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन को एक ही जगह पे उसको एडमिनिस्टर करना हमारे लिए डिफिकल्ट है, हो रहा है, इसलिए हम इसको दो पार्ट्स में तोड़ देते हैं। एक तो रीज़न ये दिया गया, दूसरा रीज़न ये दिया गया कि जो असम है उसकी डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हुई है, जब ये अलग होगा तो असम को भी अच्छे से डेवलप किया जाएगा। ये रीज़न दिए गए, बट बेसिकली ये रीज़न थे नहीं, क्योंकि ब्रिटिशर इतने शरीफ भी थे नहीं। इनका रियल मोटिव कुछ और था। रियल मोटिव यही था कि भाई बंगाल को तोड़ दो। क्यों? क्योंकि बंगाल ही नेशनलिज्म को ग्रो कर रहा है। सेकंड, हिंदू मुस्लिम को अलग कर दो, क्योंकि ईस्ट बंगाल वाला जो एरिया आएगा ना, इसमें मुस्लिम हो जाएंगे, यहाँ पर हिंदूज हो जाएंगे वेस्ट बंगाल वाले, तो इन दोनों को अलग कर दो। तो अलग कर दोगे तो ये नेशनलिज्म ग्रो नहीं करेगा, एक को फायदे दो, दूसरे का जब नुकसान होगा अल्टीमेटली दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हो जाएंगे। तीसरा और इम्पोर्टेंट पॉइंट, बंगाली जो लैंग्वेज बोलने वाले लोग थे ना, उनको बंगाल में ही कम कर दो। अब वो बंगाल में बंगाली जो पहले 50% के करीब थे, अब वो सतारह परसेंट भी नहीं रहे, मतलब इतना कम कर दिया बंगाली स्पीकिंग लोगों को। तो मतलब लोगों को तोड़ देना ताकि नेशनलिज्म ग्रो ही ना कर पाए। रियल मोटिव इनका ये था। कहने को तो इन्होंने ये कहा एडमिनिस्टर करना मुश्किल है और असम की डेवलपमेंट करनी है। तो आप इनके एजेंडा समझ सकते हो कि ब्रिटिशर्स कितने मतलब कितनी गलत इनकी सोच थी इंडिया को डिवाइड करने के लिए, ठीक है। अब देखो, अब जब ये बंगाल में पार्टीशन हो जाती है 16 अक्टूबर 1905, तो देखो आपको मैंने बताया था ना इंडियन नेशनल कांग्रेस का हर साल सेशन होगा, तो 1905 में भी कांग्रेस का सेशन हुआ होगा। तो 1905 का जो कांग्रेस सेशन होता है उसके प्रेसिडेंट कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। आपको ये याद रखना है 1905-6, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट ईयर्स हैं, अभी पार्टीशन हो रही है, तो उसके उस इंपॉर्टेंट ईयर्स में जो जो, अ, प्रेसिडेंट थे जिस जिसके सेशन के आपने याद रखना है। तो इस गोपाल कृष्ण गोखले जो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस सेशन 1905 में, उन्होंने क्या क्या किया? उन्होंने दो चीज़ें बोली, एक तो पार्टीशन को कंडेम किया कि पार्टीशन गलत है, ये नहीं होनी चाहिए, और स्वदेशी और एंटी पार्टीशन मूवमेंट को इन्होंने सपोर्ट किया, मतलब कि स्वदेशी यूज़ करो, फॉरेन गुड्स का यूज़ नहीं करना, इन्होंने उसको सपोर्ट किया, ठीक है। फिर 1906 में कांग्रेस का जो सेशन हुआ वो कलकत्ता में ही होता है, करवाया जाता है, और इसमें इसको प्रिजाइड करते हैं दादा भाई नौरोजी, ठीक है। और ये डिक्लेयर करते हैं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का गोल, इधर ये डिक्लेयर करते हैं, ठीक है, डिक्लेरेंस इन्होंने यहाँ पर की थी कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का गोल है ना, वो गोल प्रेयर पिटीशन तक सीमित नहीं है, वो गोल है सेल्फ गवर्नमेंट, हमें खुद पे राज करने की सेल्फ गवर्नेंस चाहिए, या स्वराज जिसे कहते हैं, like Australia and Canada. Australia और कनाडा में भी तब ब्रिटिश की कॉलोनी थी, बट वहां पर ये सिस्टम था कि ऑस्ट्रेलिया और कनाडा में ऑटोनॉमस वो रूल करते थे और अंडर ब्रिटिश डोमिनियन। वो चाहते थे कि इंडिया को एटलीस्ट इतना मिले कि वो खुद रूल करें, खुद रूल करें, खुद की उनकी गवर्नमेंट हो अंडर ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो ऐसा उनका एजेंडा था। तो गोल इंडियन नेशनल कांग्रेस का उन्होंने क्लियर किया था, सेल्फ गवर्नमेंट और Swaraj like that of Australia और कनाडा, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा, ठीक है। अब देखते हैं कि ये जो स्ट्रगल है ये किस तरह की स्ट्रगल थी और ये मॉडरेट से कैसे अलग थी, ठीक है। सबसे पहले EXTREMISTS ने बोला कि पैसिव रेजिस्टेंस स्टार्ट करना है, हमने पैसिव रेजिस्टेंस करना है। देखो पैसिव रेजिस्टेंस एक, एक नॉन वायलेंट वे होता है प्रोटेस्ट करने का। किस तरह से, देखो मतलब आप ऐसे प्रोटेस्ट करो कि वायलेंस भी ना हो और काम भी नहीं करने दो गवर्नमेंट को। जैसे आपने गवर्नमेंट के किसी भी, अगर गवर्नमेंट कोई पॉलिसी ला रही है ना तो आप उसको रिसीव ही नहीं करो, ना कर दो हर चीज़ में। जैसे अगर कोई गवर्नमेंट स्कूल्स हैं आप उनको बाइकआउट कर दो, आपने जाना ही नहीं है वहां पर, ठीक है। कोई भी लीगल काम उनका होने ही नहीं देना, तोड़ फोड़ नहीं करनी है, उसको कॉपरेट ही नहीं करना, उसमें जाना ही नहीं है। ये जो तरीका होता है ना non violence way of protest by not cooperating to the government या एडमिनिस्ट्रेशन, उसको बोलते हैं पैसिव रेजिस्टेंस। तो ये पैसिव रेजिस्टेंस इन्होंने यूज किया। फॉरेन गुड्स को बाइकआउट कर दिया, ये तो मैंने आपको बोला उनकी मूवमेंट ही ऐसी थी। फिर पब्लिक मीटिंग्स और जलसे वगैरह करवाने स्टार्ट कर दिए, प्रोटेस्ट किया एक मेथड। और ये इंपॉर्टेंट है, ट्रेडिशनल मेलाज और जो फेस्टिवल्स होते हैं ना उनको यूज़ किया। जैसे बाल गंगाधर तिलक जी जो थे ना, वो क्या करते थे, जो गणपति विसर्जन वाला महोत्सव होता था, आपको पता है महाराष्ट्र में वो फेमस है, उसमें क्या करते थे, वहां पर जाते थे और वहां पर लोग इकट्ठे होते तो लोगों को मोटिवेट करते थे, भाई आप नेशनल स्ट्रगल में पार्टिसिपेट करो। तो ये मेलाज और फेस्टिवल्स का यूज करना शुरू कर दिया। और कुछ इतना हो गया कि कुछ स्वदेशी इंटरप्राइजेस बननी शुरू हो गई कि भाई अब हम गवर्नमेंट की चीज़ें नहीं लेंगे, हम अपनी इंटरप्राइजेस बड़ी बड़ी स्टार्ट करेंगे। तो इसमें फेमस नाम है चिदम्बरम पिलाई जी का, वीओ चिदम्बरम पिलाई जी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक कंपनी बना दी, नेविगेशन कंपनी बना दी, जिसका नाम था स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी। ट्यूटिकॉन में इन्होंने बनाई साउथ में। तो इन्होंने एक कंपनी बना दी नेविगेशन वाली, मतलब शिप बिल्डिंग कंपनी एक आप समझ सकते हो, ऐसे बना दी, मतलब एक इंडिजीनियस डेवलप कर दी कि हम ब्रिटिशर्स का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अमार सोनार बंगला, इसको बहुत गाया गया, वंदे मातरम बहुत गाया गया, ठीक है। और सुब्रमण्यम भारती जी ने स्वदेश गीतम भी लिखी। तो ये सारी freedom struggle के रिलेटेड चीजें हैं, जो जो तरह से स्ट्रगल हुआ। आप देख रहे हो कैसे शिफ्ट हुआ है। जो मॉडरेट्स का टाइम था वहां पे सिर्फ वो पिटिशंस डालते थे, भाई ये करो बस, हम ब्रिटिशर्स को बोलते थे कि हमारी ये डिमांड्स हैं, आप थोड़े से रिफॉर्म्स ला दो, थोड़ी हमारी इन्वॉल्वमेंट बढ़ा दो, इंडियंस को ज़्यादा पार्टिसिपेशन दो। अभी तक वहाँ तक सीमित था, लेकिन अब यहाँ तक सीमित नहीं है। अब एक रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है, चीज़ों को बाइकआउट किया जा रहा है, रिलीजियस फेस्टिवल को यूज़ किया जा रहा है, और न्यूज़पेपर में तो बहुत कुछ छपा जा रहा है अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये होता है, ठीक है। अब देखो ये जो स्ट्रगल है ना, इसमें वुमेन ने भी बहुत पार्टिसिपेट किया, ठीक है, चिल्ड्रन ने भी बहुत पार्टिसिपेट किया, लेकिन मुस्लिम की पार्टिसिपेशन कहीं ना कहीं कम थी। क्यों कम थी? देखो कुछ मुस्लिम ने पार्टिसिपेट किया बट मैक्सिमम मुस्लिम ने पार्टिसिपेट नहीं किया। उसका रीज़न ये था कि ईस्ट बंगाल अलग बन रहा था, एक मुस्लिम एरिया बन रहा था, और इनको ये था कि ब्रिटिशर्स की इंटेंशन थी कि ईस्ट बंगाल को ज़्यादा डेवलप किया जाएगा, और इनका ये था कि अगर ये पार्टीशन हो हुआ है तो इससे हमारा फ़ायदा होगा। और ये एक बेसिकली ब्रिटिशर्स की पॉलिसी होती है रिफ्ट डालने की हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में, तो ये इसलिए मुस्लिम्स ने इतना सपोर्ट नहीं करा। तो एक नवाब सलीमुल्ला थे जो ढाका के, उन्होंने partition of Bengal को सपोर्ट करा क्योंकि ये हेल्प करेगा, उनका ये इंटेंशन था कि हेल्प करेगा मुस्लिम मेजोरिटी ईस्ट बंगाल को डेवलपमेंट में, उनका ये था। फिर यहाँ पर जन्म होता है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जो बाद में जाकर इंडियन नेशनल कांग्रेस से इतना रिफ्ट खड़ा हो जाएगा कि बाद में इंडिया का पार्टीशन ही हो जाएगा। आज जहाँ पर बंगाल का पार्टीशन हुआ वहाँ पर एक टाइम में इंडिया का पार्टीशन हुआ। और ये कब खड़ी हुई? थर्टी दिसंबर 1905 में एज एंटी कांग्रेस एक फ्रंट इसको तैयार किया गया, ठीक है। देखो बेसिकली खाली गलती यहाँ पर मुस्लिम्स की नहीं थी कि वो अगेंस्ट खड़े हो गए इंडियन नेशनल कांग्रेस, या वो अपना बेनिफिट देख रहे थे। थोड़ी बहुत ही गलती हिंदूज की भी थी, जैसे बाल गंगाधर तिलक जी थे, उन्होंने मतलब वो ऐसे क्या प्रिटेंड करते थे, वो रिलीजियस फेस्टिवल्स का यूज़ करते थे, जो हिंदू फेस्टिवल्स होते थे वहाँ पर मुस्लिम थोड़ा ऐसे अलोन फील करते थे। तो ये दोनों की तरफ से कुछ गलतियां हुई जिसकी वजह से मुस्लिम लीग खड़ा हो गया अगेंस्ट कांग्रेस, और यही बाद में जाकर ब्रिटिशर इसका फायदा उठाएगा और इंडिया को पार्टीशन करवा देगा, ठीक है। बट ये पार्टीशन लंबी देर तक नहीं चली। 1911 में इस पार्टीशन को बंद करना पड़ा क्योंकि इतना प्रोटेस्ट, इतना प्रोटेस्ट हो रहा था, इतने प्रोसेशन हो रहे थे अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट के, उनको ये कर्व करना पड़ा। और ये लॉर्ड हार्डिंगे के ने के टाइम में हुआ था, इसको कर्व किया गया था। लेकिन कर्जन के टाइम में हुआ था ना पार्टीशन, और हार्डिंग के टाइम में 1911 में इसको पार्टीशन को कैंसिल कर दिया गया था, ठीक है, वापस अपनी अपनी जगह बना दी गई थी। और बेसिकली इसका एक रीज़न ये भी था कि किंग जॉर्ज जो थे, किंग जॉर्ज ब्रिटेन के, वो इंडिया आ रहे थे, उनका दौरा था, तो उसके तहत इतने प्रोसेशंस हो रहे थे, इतने प्रोटेस्ट हो रहे थे, तो इसीलिए भी उन्होंने इसको पार्टीशन को कैंसिल कर दिया था, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर एक गलत फेस आ जाता है, Surat split. मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में एक स्प्लिट आ जाता है, एक रिफ्ट अकर होती है जिसकी वजह से वो टूट जाते हैं मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के रिलेशन, जिसकी वजह से दोनों को ही बहुत नुकसान होता है। देखो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट की ना पॉलिसीज नहीं मिलती थी स्टार्टिंग से ही, ठीक है, स्टार्टिंग से ही नहीं मिलती थी। मॉडरेट इतना लेवल पे नहीं प्रोटेस्ट करना चाहते थे, बट एक्सट्रीमिस्ट जो हैं यंग लीडर थे, तो ये चाहते थे प्रोटेस्ट लेवल, इनकी आइडियोलॉजी थोड़ी मिलिटेंट नेशनलिज्म वाली थी, ठीक है, इनको पता था कि प्रेयर पिटिशन से कुछ नहीं होगा, तो एक रिफ्ट होनी ही थी एक दिन। रिफ्ट स्टार्ट 1905 में ही होगी थी होना, दिसंबर 1905 में मैंने आपको बताया जो बनारस सेशन था गोपाल कृष्ण गोखले जी के अंडर, तो उसमें ही रिफ्ट स्टार्ट होगी। उसका रीज़न ये था कि एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि ये जो एंटी पार्टीशन है, स्वदेशी मूवमेंट हमने बंगाल में स्टार्ट करी ना, ये सिर्फ बंगाल तक सीमित ना रहे, इसको बाहर भी लेके जाया सकता जाए, बंगाल वगैरह एरिया में, सॉरी महाराष्ट्र वगैरह एरिया में, बट ये मॉडरेट्स नहीं चाहते थे, तो यहाँ पर एक रिफ्ट का रीज़न बन गया। आगे क्या हुआ, 1906 में क्या होता है कि मैक्सिमम लीडर जो हैं एक्सट्रीमिस्ट के, वो चाहते थे या तो बाल गंगाधर तिलक जी को बनाओ प्रेसिडेंट या बनाओ लाला लाजपत राय जी को, ठीक है, एक एक्सट्रीमिस्ट लीडर बनने चाहिए। बट कलकत्ता सेशन में ये मॉडरेट क्या करते हैं, दादा भाई नौरोजी को खड़ा कर देते हैं, और दादा भाई नौरोजी सबसे बड़े थे, इनकी सब इज्जत करते थे, तो इनके अगेंस्ट कोई खड़ा नहीं हुआ, तो ये बन गए प्रेसिडेंट, ठीक है। अब देखो मॉडरेट्स क्या करते हैं, मॉडरेट्स 1907 में क्या करते हैं, 1907 में ये सेशन रख देते हैं सूरत में, ठीक है। सूरत में सेशन रखने से क्या होता है, देखो एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि बाल गंगाधर तिलक बने, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक प्रेजाइड करें। EXTREMISTS ये चाहते थे। अब सूरत में रखने से बाल गंगाधर तिलक खड़े ही नहीं हो पाए इलेक्शन के लिए, ठीक है। क्यों नहीं खड़े हो पाए? क्योंकि अपनी ये सूरत इनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आता था, ये महाराष्ट्र कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते थे और सूरत इनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आता, तो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई भी लीडर खड़ा नहीं हो सकता था, ये कांग्रेस का रूल था। इसीलिए जिद करके इन्होंने सूरत में रख दिया और बाल गंगाधर तिलक खड़े नहीं हो पाए और प्रेसिडेंट कौन बन गए? रास बिहारी घोष। अब इतनी ज़्यादा चीज़ एक्सट्रीमिस्ट के साथ हो गई, तो अब एक्सट्रीमिस्ट जो थे वो मॉडरेट्स के साथ रहना पसंद नहीं कर रहे और वो Surat split में अलग हो जाते हैं, वो कांग्रेस को छोड़ के निकल जाते हैं बाहर, ठीक है। और यही तो वेट कर रही थी, कौन वेट कर रहा था? ब्रिटिशर्स, क्योंकि ब्रिटिशर्स को पता था, देखो होता पता क्या ना, एक्सट्रीमिस्ट जो थे ना वो करते थे प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा, ब्रिटिशर्स इनको अरेस्ट करने की कोशिश करती थी तो मॉडरेट्स प्रेयर पिटिशन वाले मेथड से इनको बचा लेते थे। अब जब ये दोनों अलग हो गए तो जो एक्सट्रीमिस्ट के ऊपर मॉडरेट्स की जो छत्र छाया थी ना उनको बचा लेते थे अरेस्ट वगैरह से, वो हो गई खत्म। तो ब्रिटिशर ने इनको सप्रेस करना स्टार्ट कर दिया, किसको? एक्सट्रीमिस्ट लीडर को बहुत ज़्यादा। क्यों? मॉडरेट्स तो ऐसे ही डरते थे, एक्सट्रीमिस्ट लीडर नहीं मानते थे, तो मॉडरेट्स को, एक्सट्रीमिस्ट लीडर को सप्रेस करने के लिए ब्रिटिशर ने बहुत सारी पॉलिसीज लाई। तो उन पॉलिसीज को अब हम समझेंगे, ठीक हो। गवर्नमेंट ने कुछ एक्ट पास कर लिए, जैसे सेडिशियस मीटिंग्स एक्ट, कोई भी ऐसी मीटिंग जिसमें कुछ भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोला जाएगा तो उसका एक एक्ट पास कर दिया। Indian newspaper incitement to offences act, Indian press act, मतलब ये प्रेस को रोकने के लिए, क्योंकि ये प्रेस में कुछ भी लिख देते थे जो हमारे freedom struggle थे, ताकि नेशनलिज्म की स्पिरिट डेवलप हो गवर्नमेंट के अगेंस्ट, ठीक है। अब तिलक, बाल गंगाधर तिलक जी को छः साल के लिए जेल कर दी जाती है, छः साल कम नहीं होते, और एक हज़ार का साइन फाइन इनको हो जाता है राइटिंग इन केसरी। इनका न्यूज़पेपर था ना केसरी, केसरी ये लिखते थे इंग्लिश में और मराठा लिखते थे मराठी में, ये याद रखना, ठीक है। इन्होंने केसरी में एक चीज़ लिखी थी, उसके लिए इनको कितने साल के लिए जेल हो जाती है? छः साल के लिए जेल हो जाती है। इन्होंने ऐसा क्या लिख दिया था वहां पर, देखो अभी हम रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज पढ़ेंगे उनमें भी देखेंगे। इन्होंने एक इंसिडेंट के बारे में लिखा था। देखो बेसिकली क्या हुआ था, एक बॉम्ब गिराया गया था एक ट्रेन में, ठीक है, मुजफ्फरनगर में एक ट्रेन में बॉम्ब रेवोल्यूशनरीज ने गिराया था। बेसिकली वो मारना चाहते थे किसी ब्रिटिशर्स को, गलती से दो वुमेन मर जाती हैं वहां पर, इनोसेंट वुमेन मर जाती हैं। उसके बारे में तिलक जी ने न्यूज़पेपर में लिखा था और गवर्नमेंट ने इन्हीं एक्ट्स की हेल्प से बोला कि ये सेडिशियस चीज़ है, तो उन्होंने उनको क्या कर दिया, छः साल के लिए जेल डाल दिया और एक हज़ार का फाइन। ये जो सजा मिली ना इनको छः साल की, ये आगे जाके गांधी जी को भी मिलेगी, ठीक है, तो ये याद रखना।
तो इनको छः साल की सज़ा मिल जाती है। तो देखो एक तो एक्सट्रीमिस्ट लीडर मेन बाल गंगाधर तिलक जैसे, ये तो जेल में चले गए। अरबिंदो घोष जो है ना, ये पॉलिटिक्स से रिटायर्ड हो जाते हैं, एक्टिव पॉलिटिक्स। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि इनका नाम भी इस केस में आ जाता है और साथ में इनके जो भाई थे वीरेंद्र कुमार घोष, उनकी भी, उनको भी फांसी दे दी जाती है किसी केस में, हम वो भी पढ़ेंगे, और इस वजह से ये भी पॉलिटिक्स से छोड़ देते हैं। बिपिन चंद्र पाल जी भी छोड़ देते हैं और लाला लाजपत राय किसी केस के रिलेटेड अब्रॉड चले जाते हैं बाहर। तो मतलब आप देख रहे हो एक्सट्रीमिस्ट सभी, मतलब सभी को सप्रेस कर दिया। किसने सप्रेस कर दिया? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। जैसे ही मॉडरेट्स का इनसे हाथ उठा। और दूसरे फेज में क्या हुआ, मॉडरेट्स अकेले, अब मॉडरेट्स को भी ये समझ आने लगा है धीरे धीरे, देखना अब आगे क्या होगा जब हम पढ़ेंगे, ये सस्पेंस बना रहना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो जैसे वो नहीं होता एक वेब सीरीज का एक एपिसोड आता है और दूसरे के लिए सस्पेंस, तो हम पढ़ाई में भी सस्पेंस रखते हैं। तो आपके लिए सस्पेंस यही है कि देखो अब एक्सट्रीमिस्ट जो हैं वो तो बेचारे सारे अलग हो गए, तो अब देखना मॉडरेट से भी कुछ इतना इफेक्टिव होने नहीं वाला। ये जो पाँच छः साल आगे वाले आने वाले हैं, जब तक बाल गंगाधर तिलक जी अंदर हैं तब तक कुछ इतना वहां पर भी नहीं होने वाला। फिर देखना वो जब बाहर आएंगे फिर ये दोनों ठीक होंगे और आगे कंडीशंस कैसे इंप्रूव होंगी। तो बेसिकली यहाँ से एक ही चीज़ समझ आती है कि यार एक्सेस किसी भी चीज़ का अच्छा नहीं होता है, दोनों को मिला के काम करना चाहिए। देखो जैसे मॉडरेट की थोड़ी पोलाइट पॉलिसीज थी, तो पहले वो बिल्कुल पोलाइट पॉलिसी थी तो भी कुछ नहीं हो रहा था। एक्सट्रीमिस्ट की बहुत खतरनाक वाली पॉलिसी थी, इससे भी गवर्नमेंट सप्रेस कर देती है, बहुत जल्दी सप्रेस कर देती है। जब इन दोनों को मिला देते थे ना, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट मिल के काम करते तो बहुत अच्छा रोल प्ले होता। और यही काम आगे जब गांधी जी आएंगे ना वो करेंगे। गांधी जी बहुत पोलाइट वे में प्रोटेस्ट करते थे और कई बार एक्सट्रीमिस्ट जितना खतरनाक मूवमेंट भी ले आते थे। उनका ये दोनों का जो लीथल कॉम्बिनेशन था ना, उसकी वजह से ही इंडिया को फ्रीडम मिलने में बहुत रोल प्ले हुआ। ठीक है, तो आगे जाके उनका भी पढ़ेंगे। आज तो हमने देखा है बेसिकली partition of Bengal. इसमें आप फैक्चुअल क्या क्या याद रखोगे, जैसे ये पेपर में क्वेश्चन आता है यूनिवर्सिटीज एक्ट कब आया था, ऑफेंस एक्ट, बंगाल की पार्टीशन से ये डेट आप याद रख सकते हो 16 अक्टूबर। ये जो सेशन है इंपॉर्टेंट 1905-6, उसमें क्या कहा गया ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ऐसा ये चीज़ें आपको याद रखनी है। ठीक है, और जैसे ये आ, मुस्लिम लीग की फॉर्मेशन कब हुई थी, हाँ पार्टीशन कब कैंसिल का एन्यूलमेंट ऑफ पार्टीशन कब हुई थी 1911। इसके टाइम में कैसे क्वेश्चन फ्रेम होता है, देखो जैसे जब पार्टीशन हुई थी तब इंडिया में कौन वाइसराय थे, तो कर्जन थे, ये तो सबको पता है। जब पार्टीशन कैंसिल हुई थी, एन्यूलमेंट ऑफ पार्टीशन हुई थी, तब कौन थे, लॉर्ड हार्डिंग। ऐसी चीजें तुम्हें याद रखनी है। जब Surat split हुई थी तब कौन प्रिजाइड कर रहे थे, रास बिहारी घोष। ठीक है, अब मैं यहाँ पर एमसीक्यूज इस इन दो लेक्चर्स में नहीं ला रहा हूँ क्योंकि देखो यहाँ पर एक टाइमलाइन के थ्रू चल रहा है और साथ में ना मैं आपको बीच में बता ही दे रहा हूँ कि क्वेश्चन आते कैसे हैं, तो आप टेंशन नहीं लो। आपका जो आपको पता है कि आपके हमारे daily quiz जो होता है टेलीग्राम चैनल में आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। वहाँ पर एक तो इवनिंग में डेली टेस्ट टेस्ट होता ही है और हम क्या करते हैं कि हफ्ते में एक आधी बार जितना हमने पढ़ा होता है ना वो मैं पहले ही इन्फॉर्म कर देता हूँ और उस पर भी एमसीक्यूज लाते हैं, वो बेसिकली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, I hope आपको यहाँ तक समझ आया होगा।
अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप नए हो हमारे चैनल में तो इसको सब्सक्राइब करें। यहाँ पर INDIAN POLITY, history, general science और JKSSB target VLW के लिए बैच भी चल रहा है और हमारे चैनल में आप विजिट करें। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो ही सब्सक्राइब करें और शेयर करें उन बच्चों तक भी जो भी कॉम्पिटिटिव की प्रिपरेशन करें। हमारा ये चैनल नया है, एक न्यू इनिशिएटिव है, इनिशियल फेज में है और आप लोगों का साथ होगा तभी आगे बढ़ेगा, हमें भी मोटिवेशन मिलेगी। तो do subscribe and share to those who are preparing for the same. Thank you so much.